Hello friends, welcome to drama reviews King's Affection episode 19। Last episode में हमने देखा कि जुन को पता चल जाता है कि किंग ही दामी है। वो भागकर किंग से मिलने आता है। किंग दामी के घर पर जुन के दिए हुए गिफ्ट जला रहे होते हैं। अब आगे जुन किंग को उसके गिफ्ट जलाते हुए देखता है। वो किंग के पास आता है और कहता है, हम दामी हैं। किंग और जुन दोनों की आंखों में आंसू होते हैं। फिर दोनों बैठकर एक दूसरे से बातें करते हैं। जुन कहता है, आपने मुझे क्यों नहीं बताया कि आप दामी हैं? किंग कहते हैं, इस बात से अब कोई फर्क नहीं पड़ता जब हम साथ हैं। मैं तुम्हें हर्ट होते हुए नहीं देख सकता था और ना ही तुम्हारा तुम्हारे फादर के साथ रिलेशन खराब होते देख सकता था। जुन कहता है, मैं समझ सकता हूँ आपके लिए कितना मुश्किल होगा हमारे पास्ट को याद किए बिना मुझे देखना। किंग जुन का हाथ पकड़ते हैं और कहते हैं, मुझे पता है तुम बहुत टाइम तक सफर करते रहे हो, ये पाथ हम दोनों ने चूज नहीं किया था, तो खुद पर ब्लेम मत करो। जुन कहता है, मैं हमेशा उस ब्रिज पर जाता था जहाँ आपने मुझसे प्रॉमिस किया था मिलने का, और हमेशा आशा करता था कि वो लड़की जहाँ भी हो खुश हो। किंग कहते हैं, मैं भी यही चाहता था तुम्हारे लिए। जो मोमेंट हमने साथ में बिताए उसकी वजह से मैं ये सब सह सका। मैं खुश था जब तुम वापस आए और आज भी बहुत खुश हूँ जब तुम मेरे लिए वापस आए हो। किंग जुन के आंसू पोंछते हैं और उसे किस कर देते हैं। जुन फिर उन्हें हग करता है। इधर स्वयं तैयार हो रही होती है पर उसका ध्यान नहीं होता, ना ही वो खुश होती है। वो अपनी मेड को जाने के लिए कहती है और उसके जाते ही रोने लगती है। उसके बाद उसे याद आता है कि रात को जुन उसके पास आया था और स्वयं ने उसे सगाई तोड़ने के लिए कहा था और कहा था कि हमारे बीच में प्यार नहीं है और प्यार के बिना की गई शादी से हम दोनों खुश नहीं रहेंगे। मैं जानती हूँ कि आप किसी और से प्यार करते हैं। जुन उससे सॉरी कहता है। फिर स्वयं अपने फादर से बात करेगी कहकर चली जाती है, पर अंदर आकर वो बहुत रोती है। फिर वो अपनी ड्रेस को फोल्ड करने लगती है और जुन के साथ बिताए हुए पल को याद करती है। इधर जुन के फादर जुन को कहते हैं कि तुमने ये सब क्या कर दिया, किंग की जान को खतरे में डाल दिया। जुन कहता है कि आप सच में कंट्री और किंग के बारे में अच्छा सोचते हो, आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि वो दामी है, आप उसे मारना चाहते थे, आपने ये कैसा रास्ता चुना। जुन के फादर कहते हैं, तुम क्या जानना चाहते हो। जुन कहता है, आप कितने अच्छे फादर थे, फिर जो आपने किया उसके बाद मैं सब भूल जाना चाहता था और समझना चाहता था कि आपने ऐसा क्यों किया। उसके फादर की आंखों में आंसू आ जाते हैं। जुन कहता है, मैं आपको माफ कर चुका था। उसके फादर उससे कहते हैं कि अब मुझे ये देखना है कि आगे क्या करना चाहिए। जुन कहता है, अगर किंग को मारने की कोशिश की तो आपको पहले मुझे मारना पड़ेगा, और इतना कहकर वहां से चला जाता है। उसकी माँ आती है और रोने लगती है। इधर नाना कहीं जा रहे होते हैं, तभी जुन के फादर नकाब डालकर उस पर हमला करने लगते हैं, पर कोई उसके पीछे आ जाता है। जुन के फादर उसे मार देते हैं। इतने में नाना वहां से निकल जाते हैं। सुबह नाना को उस आदमी की लाश मिलती है। उसके बाद वो युन के भाई को बुलाते हैं और उससे पूछते हैं, तुम मेरी हेल्प कैसे कर सकते हो। वो कहता है, मेरे युन के पीछे किसी को छोड़ रखा है, वो हर काम कर सकता है। यहाँ किंग डॉक्टर से मिलते हैं जिसने किंग के अनुज को मार दिया था। वो किंग को देखकर डर जाता है। जुन और गॉन भी वहीं होते हैं। तभी उसे डरा कर सब उगलवा लेते हैं कि नाना ने ही उन्हें सब करने को कहा था और वो माफी मांगता है और कहता है कि वो पॉइजन अभी भी नाना के पास होगा और अपने किए की सॉरी मांगता है। किंग को माफ़ करने के लिए कहता है। इधर किंग अपनी आगे की प्लानिंग करते हैं। वो गोयम को प्रिंस जोयम के पास भेजते हैं, यहाँ वापस लाने के लिए कहते हैं। उन्हें डर होता है कि नाना उसे भी नुकसान पहुँचा सकते हैं। गोवन वहाँ से चला जाता है। फिर किंग जुन को कहते हैं, मुझे नाना के पास जाना होगा वो जहर ढूँढने के लिए। जुन किंग की जगह पर खुद जाना चाहता है। किंग कहते हैं, ये बहुत डेंजरस है, पर जुन जिद करता है और कहता है कि मुझ पर यकीन रखिए, मैं ये सब कर लूंगा और किंग को हक करने को कहता है। किंग उसे हक करते हैं। जुन उन्हें दामी कहता है और फिक्र ना करने के लिए कहता है। फिर आगे कहता है कि जब मैं छोटा था तो आपने मुझे ट्रेनिंग ना करने के लिए डांटा था, आपको पता होना चाहिए मैं तब से कितनी ट्रेनिंग कर रहा हूँ। फिर वहाँ से चला जाता है। किंग अपने क्वार्टर में होते हैं। किंग कहते हैं कि रूमर है कि क्वीन ने ट्विंस को जन्म दिया था, उसमें से एक लड़की थी। दादी और नाना भी वहीं होते हैं। दादी कहती हैं, आप इन बातों को पर कैसे यकीन कर सकते हैं? किंग कहते हैं, कल ही नाना ने मुझे सारा सच बता दिया, मेरी एक बहन भी थी। दादी नाना की तरफ गुस्से से देखती हैं। किंग आगे कहते हैं, जो भी इस सच को जानता था उन सबको मार दिया गया, क्या ये सच है दादी? वो नाना की तरफ देखकर कहती हैं कि आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? नाना किंग को कहते हैं कि जो भी आपने कहा वो सब सच है और हम ये सब आपसे कब तक छुपा सकते थे। दादी कहती हैं, अगर ये सब के सामने आ गया तो कोई भी आपको किंग नहीं मानेगा और आपकी पावर ख़त्म हो जाएगी। किंग कहते हैं, ये सब मुझे डरा नहीं सकते आप, पर मुझे ये बात ज़्यादा प्रॉब्लम दे रही है कि आप दोनों ने कितनी मेहनत की सच को छुपाने के लिए, कितने लोगों की ज़िंदगी ली मुझे बचाने के लिए, पर अब फिक्र की बात नहीं है, ये सब ह्यूमर है। जब तक मेरी मरी हुई बहन वापस नहीं आ जाती। नाना कहते हैं, मरकर कोई वापस नहीं आता, ऐसा कभी नहीं हो सकता। नाना स्माइल से किंग को देखते हैं। नाना ने जुन के फादर के लिए कुछ भेजा होता है, वो उनकी वाइफ का रिबन होता है। जुन के फादर वहाँ जाते हैं, वहाँ कुछ लोग उन पर अटैक कर देते हैं, पर उनकी वाइफ जिंदा होती है। वो आदमी जुन के फादर को हथियार डालने के लिए कहता है। ये सब नाना के कहने पर हो रहा होता है। तभी जुन आ जाता है। मेड को मरा हुआ देखकर हैरान रह जाता है और उसके फादर को पता चल जाता है कि जुन वहीं पर है। तभी जुन के फादर अटैक करते हैं। इधर जुन भी अटैक करता है। सब डर कर भाग जाते हैं। जुन की मदर बेहोश हो जाती हैं। वो क्लिनिक में जाकर उनका इलाज करता है। उन्हें ठीक करके बाहर अपने फादर से पूछता है कि ये सब नाना के आदमी थे ना, पर वो ऐसा क्यों कर रहे हैं? जुन के फादर कहते हैं कि उन्हें पता चल गया है कि मैं किंग का राज उनसे छिपा रहा हूँ। जुन कहता है, मुझे पता चला है कि नाना के पास जहर है जिससे लेट किंग को मारा गया था, आपको पता है वो कहाँ है? जुन के फादर उसका प्लान पूछते हैं। जुन कहता है कि मुझे नाना को एक्सपोज करना है। जुन के फादर कहते हैं, सिर्फ जहर मिलने से ये सब हो जाएगा? जुन कहता है, अब हमारी फैमिली भी डेंजर में है तो आपको हेल्प करनी चाहिए। इधर युन के भाई ने मेड किम और बॉगडोंग को बंदी बना लिया होता है और युन को मार रहा होता है। युन उसके आदमियों से लड़ते लड़ते जख्मी हो जाता है। युन कहता है कि तुम ये सब सत्ता के लिए कर रहे हो, उन दोनों को जाने दो। ये सब करने का प्लान नाना ने बनाया था। वो युन के भाई से युन को मरवाना चाहते थे क्योंकि युन किंग के साथ था। नाना ने बॉगडोंग और मेड किम को वापस लाने के लिए कहा था। वो युन को बहुत मारता है। मेड किम और बॉगडोंग बहुत रोते हैं।
युन का भाई युन को जान से नहीं मारता, पर उसे बहुत घायल कर देता है और दोनों को वहाँ से ले जाता है। इधर जुन नाना की स्टडी में आता है, क्योंकि फादर ने उसे बताया था कि वो जहर नाना की स्टडी में हो सकता है। जुन उस जहर को ढूँढने लगता है, तभी नाना वहाँ आ जाते हैं। जुन के फादर उनका रास्ता रोकते हैं। नाना जुन के फादर को ज़िंदा देखकर हँसते हैं। जुन के फादर उनके सामने झुक जाते हैं और माफ़ी मांगते हैं। नाना कहते हैं, तुमने सच मुझसे छुपाया? जुन के फादर अपनी फैमिली की ज़िंदगी के लिए कहते हैं। इधर जुन ढूंढ रहा होता है और उसे वो डिब्बी मिल जाती है जिसमें जहर था। नाना जुन के फादर को कहते हैं, तुमने किंग का प्लान पता है? वो कहता है, किंग अपना शासन प्रिंस जोयंग को दे देंगे और आपकी प्राइवेट आर्मी को सबके सामने एक्सपोज कर देंगे। जुन वहाँ से भाग रहा होता है, तभी सोल्जर उस पर अटैक करते हैं। जुन सबसे लड़ता है, तभी सोल्जर शोर मचाते हैं कि कोई चोर है। सब सोल्जर वहाँ चले जाते हैं। जुन के फादर नाना की गर्दन पर तलवार रख देते हैं। इधर फादर नाना को तलवार की नोक पर रख कर सब सोल्जर्स को रुकने के लिए कहते हैं और जुन को वहाँ से जाने के लिए कहते हैं। तभी कोई उन पर तीर चला देता है। जुन के फादर घायल हो जाते हैं। वो युन का भाई होता है। वो बॉकडोंग और मेट किम को वहाँ से आता है। इधर जुन का फ्रेंड किंग तक जुन की न्यूज़ पहुँचाने आता है, पर सोल्जर्स उसे अंदर नहीं जाने देते। तभी जुन का वो फ्रेंड जो महल में था आ जाता है और जुन का ये फ्रेंड उसे सब कुछ बता देता है। इधर युन जख्मी हालत में किंग तक पहुँचता है और किंग से उन दोनों को प्रोटेक्ट ना करने के लिए माफ़ी माँगता है। नाना ने सबको पकड़ा होता है। वो जुन से वो डिब्बी भी ले लेते हैं। नाना जुन के फादर को कहते हैं, तुम इसे प्रोटेक्ट करना चाहते थे? फिर जुन को मारने का आदेश देते हैं। जुन के फादर उसे छोड़ने के लिए बहुत चिल्लाते हैं। जैसे ही सोल्जर जुन को मारने लगता है, तभी कोई उस पर तीर चला देता है। तब हमें पता चलता है कि वहाँ किंग की आर्मी आ गई है और सबसे लड़ने लगती है। किंग भी वहाँ आ जाते हैं। किंग कहते हैं, जो भी मेरे गार्ड्स के अगेंस्ट होगा वो सब गद्दार हैं। वो नाना के सामने आकर खड़े हो जाते हैं। नाना कहते हैं, आप क्या कह रहे हो? किंग कहते हैं, आपने सही सुना नाना जी। बॉगडोंग और मेट किम यहाँ क्या कर रहे हैं? ये तो गद्दारों के काम है जो आप कर रहे हो। आप मेरे अगेंस्ट खड़े हो। और उनके हाथ से डिब्बी ले लेते हैं और अपने गार्ड्स को उन्हें अरेस्ट करने के लिए कहते हैं। उनका भाई भी वहाँ से भाग जाता है। किंग जल्दी ना आने के लिए माफ़ी मांगते हैं और उनकी रस्सियों को खोलते हैं। तभी जुन का फ्रेंड भी वहाँ आ जाता है। जुन के फादर की हालत सही नहीं होती। जुन उन्हें वहाँ से ले जाने लगता है। इधर युन का भाई भी जख्मी हालत में वहाँ ये सब देख रहा होता है। किंग नाना को जेल में बंद करते हैं। नाना किंग को धमकी देते हैं कि अगर मैं आपका सीक्रेट सबको बता दूं तो। किंग कहते हैं, आपने बेगुनाहों को मारा है, आपने लेट किंग को मारा, कौन आपकी बात पर यकीन करेगा? नाना कहते हैं कि आप नाना कहते हैं कि आपका हर्ब को ढूंढ लेना सब सच बता देगा। किंग हाँ कहते हैं और उनसे पास जो भी नाना के खिलाफ एविडेंस होते हैं वो सब बता देते हैं। वो कल नाना को सबके सामने रिवील करने वाले होते हैं। नाना हँसते हुए कहते हैं कि तुम मेरे ही दोते हो, मुझे तुम पर प्राउड है। सुबह कोर्ट में किंग एविडेंस के साथ नाना को अरेस्ट करने और उन्हें मारने का आदेश देते हैं। इसके बाद प्रिंस जोयम गोन के साथ कोर्ट में आते हैं। इसके बाद किंग दादी के साथ दिखाए जाते हैं। दादी कहती हैं, तुम शासन प्रिंस गोयन को क्यों दे रहे हो?
फिर वो उन्हें सब सच बता देते हैं कि वो एक लड़की है, वो मेड के रूप में यहाँ आई थी। नाना ने प्रिंस को मरवा दिया था। दादी हैरान होती है, उन्हें यकीन नहीं होता और किंग उनसे माफ़ी मांगते हैं। कहते हैं जब ये सब खत्म हो जाएगा तो आप जो चाहे मुझे सजा दे देना, मेरी पनिशमेंट आप डिसाइड कर लेना। इधर जुन की मॉम जुन के फादर का ख्याल रख रही होती है। होश में आते ही वो सबसे पहले जुन को पूछते हैं। जुन फादर से कहते हैं कि नाना को सजा मिल गई है, जिन्होंने भी उनका हुक्म माना उनको भी सजा मिलेगी। जुन के फादर कहते हैं कि वो खुद किंग के पास जाएंगे और अपने सारे गुनाह कबूल करेंगे और उससे उसकी माँ का ख्याल रखने के लिए कहते हैं। प्रिंस जोयम किंग के पास आते हैं और उन्हें किंग ना बनाने के लिए कहते हैं। किंग कहते हैं मेरे नाना के क्राइम एक्सपोज हो गए हैं, इसलिए ये पोजीशन मेरे लिए सही नहीं है। प्रिंस कहते हैं आप इन सब के सच्चे हकदार हो, ये थ्रोन आपका ही है और आपका रहेगा। वो उन्हें उठाते हैं और कहते हैं कि फादर भी यही चाहते थे। इसके बाद जुन के फादर किंग के सामने आते हैं और अपने सब गुनाह कबूल कर लेते हैं। किंग कहते हैं तुमने मेरे भाई को भी मार दिया और मेरी फ्रेंड को भी मारा, इसके लिए मैं आपको जिंदा नहीं छोड़ सकता और आपको कोई माफ़ी नहीं मिलेगी। पर किंग उन्हें काम देते हैं कि आप आर्मी के साथ नाना की प्राइवेट आर्मी को ख़त्म करने के लिए जाएं, उसके बाद उनकी सज़ा के बारे में सोचा जाएगा। इसके बाद किंग को वो सब याद आता है कि जुन के फादर ने क्या क्या किया है। रात को किंग क्वीन के पास आते हैं और कहते हैं कि आपके फादर ने नाना के साथ मिलकर उनकी प्राइवेट आर्मी बनाने में हेल्प की। क्वीन कहती है मुझे सब पता है, आपने उनकी और मेरी पोजीशन भी हटा दी है कोर्ट से, आप मुझे कोई भी पनिशमेंट दे सकते हैं। किंग कहते हैं मैंने आपके फादर को ना मारने के लिए कहा है और आपको पहले छोड़कर जाना होगा और आप बाहर नई लाइफ शुरू कीजिए। वो रोने लगती हैं। किंग कहते हैं मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि आपको सब सच बता दूंगा और उन्हें सब सच बता देते हैं कि वो एक लड़की है। क्वीन हैरान रह जाती है। किंग उनसे माफी मांगते हैं। किंग कहते हैं कि मैं एक लड़की हूँ। क्वीन पूछती हैं कि अब आप ये सब क्यों बता रहे हैं, मैं इसे आपके अगेंस्ट भी यूज कर सकती हूँ। किंग कहते हैं कि इसे मैं अपना भाग्य समझूंगा, मैंने जो आपके साथ किया वो बहुत ज्यादा गलत है, मैं आपके काबिल नहीं हूँ। क्वीन रोने लगती हैं और कुछ नहीं कह पाती। जुन ठीक होकर अपने फादर की ग्रेव पर आता है जिसे लेट किंग ने मार दिया था। उसका भाई भी वहाँ आया था जख्मी हालत में और वो कुछ दिन तक वहाँ रहा। एक आदमी युन को उसके भाई का दिया हुआ लेटर देता है। फिर युन उसका एड्रेस पूछता है पर उस आदमी को वो नहीं पता होता। किंग पेड़ के नीचे खड़े होते हैं, तभी जुन वहाँ आता है और कहता है आप यहाँ हैं, कल आप प्रिंस जोएम को क्राउन दे देंगे। किंग कहते हैं वो छोटा है, मैं उस पर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल रहा हूँ। जुन कहता है वो अच्छा करेंगे। फिर किंग उसे उसके फादर के बारे में बताते हैं कि मैंने उन्हें माफ़ नहीं किया। जुन भी उन्हें कुछ भी करने के लिए कहता है। तभी बॉगडोंग आता है और कहता है नाना वहाँ से भाग गए हैं। इधर सब सोल्जर और जुन के फादर ठिकाने पर पहुंचते हैं। वहाँ प्राइवेट आर्मी नहीं होती। किंग जेल में देखने जाते हैं और सोचते हैं ये सब कैसे हुआ। वहाँ उनके सारे सोल्जर्स मरे पड़े होते हैं। इधर युन अपने भाई की पहेली सुलझा लेता है। नाना अपनी प्राइवेट आर्मी के साथ और युन के भाई के साथ पैलेस में आते हैं और यहाँ एपिसोड ओवर हो जाता है। Thank you, thank you for watching.